अंजुमने इस्लाम स्वली मोहम्मद और दोस मोहम्मद तीर मोहम्मद उर्दू प्राइमरी स्कूर सेमी इंग्लिश पुने तीचर अफसाना एहमद चाउश सब्जेक्ट मैथेमेटिक्स स्टैंडर्ड पूर्द अलाम वालीकूम बच्चो आज हम कॉइन्स और नोट एक्सचेंजिन सीख रहे हैं सबसे पहले मैं आपको कॉइन्स और नोट का इंट्रड़क्शन करा रही हूँ यह है 1 रुपी कॉइन, यह है 2 रुपीज कॉइन, 5 रुपीज कॉइन और 10 रुपीज कॉइन उसके बाद यह 10 रुपीज की निउ नोट है और यह 10 रुपीज की पुरानी ओल्ड नोट है यह 20 रुपीज की निउ नोट है और यह 20 रुपीज की पुरानी नोट है उसी तरह से ये 50 रुपीज की new note है और ये 50 रुपीज की पुरानी note है ये 100 रुपीज है new, ये 100 रुपीज है पुराने ये है 200 रुपीज new, 500 रुपीज new और ये है 2000 रुपीज ये हमारे coins है और ये notes है हमारे टेक्सबुक में पहले हम पॉइंस को एक्सचेंज करना सीख रहे हैं यहाँ पर वन रूपी का पॉइंस है और फिफ्टी फिफ्टी पैसे के दो पॉइंस है अब फिफ्टी पैसे तो चलन में नहीं है इसलिए मैं डिरेक्ली आपको टू रूपी के कोईं का एक्सचेंज करना सिखा रहे हूँ अब यह टू रूपी का कोईं है अगर हमको एक्सचेंज करना है यानि इसके चुट्टे लेने है तो हम लेने जाएंगे तो हमको वन रूपी का एक कोईं वन रूपी का एक कोईं इस तरह से टू रूपी के हमको दो पाइं मिलेंगे अब उसके बाद अगर हमें 5 रुपीज का एक्स्चेंज करना है 5 रुपीज का एक्स्चेंज करने जाएंगे तो हमको कैसे मिलेंगे या तो 1 1 1 रुपीज के 5 पॉइंट मिलेंगे या 2 रुपीज का 1 पॉइंट, 2 रुपीज का 1 पॉइंट इतने होगे 24, और ये 1 रूपीज का एक, इस तरह से 5 रूपीज के हमको exchange मिलेगे, उसके बाद, अगर हम 10 रूपीज का coin exchange करने जा रहे हैं, तो 10 रूपीज का exchange करने के लिए हमें, अगर 11 रूपीज के coin होगे तो 10 coins मिलेगे, और टू टू रूपीज के लेना है तो टू टू रूपीज के 24, 6, 8, 10 1, 2, 3, 4, 5 टू रूपीज के जो है 5 कॉइंस मिलेगी अगर हमें 5 रूपीज के लेना है तो 5 and 5, 2 कॉइंस मिलेगी इस तरह से हम कॉइंस को एक्शेंज कर सकते है अब हम 1 by 1 एक एक नोट का एक्शेंज करना सिखेंगे यहाँ पर पहले अगर हम 10 रूपीज का एक्शेंज कर रहे हैं तो हमने कॉइंस की सूरत में ये 10 रूपीज का एक्शेंज देख चुके हैं अब हम 20 रूपीज अगर एक्शेंज करने जा रहे हैं 20 रूपीज जब हम exchange करेंगे तो अगर 10-10 रूपीज की note लेंगे तो हमको 10 रूपीज की एक और ये 10 रूपीज की एक इस तरह से 2 notes मिलेंगे उसके बार अगर हम coin लेने जा रहे हैं तो 10-10 रूपीज के 2 coins मिलेंगे 55 रूपीज के coin लेने जाएंगे तो हमें 4 coins मिलेंगे कैसे 5 रूपीज 10, 15 और 20 इस तरह से 20 रूपीज हमारे exchange होगे 50 रूपीज का exchange करने जब हम जा रहे हैं ये 50 रूपीज की new note है और ये 50 रूपीज की पुरानी वाली note है जब हम इसका exchange करेंगे तो हमको 10 रूपीज के 1, 2, 3, 4 और 5 कितने notes मिलेंगे 1, 2, 3, 4, 5 50 रूपीज के 10-10 रूपीज की अगर हम ले रहे हैं तो 5 notes मिलेंगे अगर 10 रूपीज नहीं है तो हमें 20 रूपीज की एक और ये 20 रूपीज की एक 20 रूपीज की एक कितना हो गया और एक 10 रूपीज की note इस तरह से ये 50 रूपीज के हम इस तरह से exchange कर सकते हैं अगर हम 10-10 रूपीज की note अगर हम 10-10 रूपीज की note अगर हम 10 रूपीज मिलेंगे 100 रूपीज की exchange में और 20-20 रूपीज की अगर हम ले रहे हैं तो 1, 2, 3, 4 और 5 20 की जब हम ले रहे हैं तो हमें 5 ही note मिलेंगे 10 का हाफ 5 10, 20 और 20, 40, 40 और 20, 60, 60 और 20, 80, 80 और 20, 100 और अगर हम 50-50 रूपीज के note ले रहे हैं तो हमें 50 रूपीज के 2 note मिलेंगे 50 and 50, 100 200 के exchange में हमें 100 और 100 के 2 notes मिलेंगे और अगर 50-50 लेते हैं तो 4 notes अगर हमें 500 का exchange करना है तो 500 की exchange में 1, 2, 3, 4, 5 100-100 के हमें 5 notes मिलें और अगर 50-50 के लेते हैं तो उसके double यानि 10 notes 2000 में हमें 500 की 1, 2, 3, 4 500 के हमें 4 notes और अगर हमें 2000 का 100-100 के exchange चाहिए तो 100-100 rupees 20 notes मिलेंगे और 50 rupees के 40 notes मिलेंगे Thank you